हालो टेटर्स वेलकम टो ट्रैलान स्टॉक्स वन्स अगेन टुडे देखी मैंने अभी थोड़ी दिर पहले एक वीडियो डाली थी इरकॉन इंटरनाशनल लिमिटेड के ऊपर जहांपर सरकार अपना 15% का स्टेक सेल करने जा रही है OFS के थुरू यानि के offer for sale के थुरू वो news आई थी अभी आज सुबही और वो उस news के basis पर ही मैंने वो वीडियो डाली थी और देखे इरकॉन इंटरनाशनल के उपर आज से ठीक देड़ महीना पहले भी सेप्टेंबर के अंदर मैंने एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर एक इनको बहुत बड़ा काम मिला है railway की electrification का जिसकी वज़े से stock के अंदर बहुत तेजी आई थी वो वीडियो का link मैं उपर आई बटन में देदूंगा वो भी आप जाकर चेक कर सकते हैं अब देखें इस नई वीडियो पर जो मैंने जस्ट आज डाली है 8 November को उसके उपर एक comment आया है हमारे किसी एक viewer का जिनका नाम है Mr. UV उन्होंने बोला है कि सर मैंने आपकी पुरानी वीडियो देखकर यह stock लिया था और अभी यह stock loss में चल रहा है तो further मैं इस stock से exit लेने जा रहा हूँ so that की मेरा और loss ना हो अब यहाँ पर एक बहुत बड़ी सीख है सभी traders के लिए in fact हमारे सारे viewers के लिए के वो समझें कि trading और investing के अंदर फर्क क्या होता है सबसे पहले मैं आपको comment दिखा रहा हूँ उस comment का मैंने उनको reply भी कर दिया लेकिन फिर हम लोग समझने की कोशिश करेंगी कि आकिर हम लोग गलती कहां कर रहे हैं और क्यू हम लोग पैसा गवा देते हैं और इस बात की भी देखिए इस चीज से पुष्टी होती है क्योंकि आपने देखा होगा सुना होगा एक बात कही जाती है stock market के अंदर कि traders में से total केवल 3-4% ही traders ऐसे होते हैं जो पैसा कमा के जाते हैं बाकि सब loss में रहते हैं तो उस चीज को भी देखिए हम लोग यहां समझने की कोशिश करेंगी कि ऐसा है क्यों और देखिए इनोंने क्या कहा है मैं भी बता रहूँ एगंडे पहले कहीं यह basically इनका comment है I have buy on your last video now in loss will exit to avoid more loss यह इनोंने basically comment किया है जिसका मैंने reply भी इनको यानिके मैंने देखिए इनको यह समझाया कि अगर आपने इस stock के अंदर long positions बनाई थी यानिके buy की positions बनाई थी खरीदा था इसे stock को long term के लिए investment purpose के लिए तो आपको loss में नहीं होना चाहिए आप loss में नहीं है क्योंकि long term के लिए यह stock बहुत अच्छा है Irkon International के fundamental analysis भी थोड़ी सी मैंने briefings उस video में दी थी जिसके अंदर देखिए यह भी बताया था मैंने कि एक सरकारी company है और देखिए सरकार का 90% share है इस company के अंदर और बहुती शांदर तरीके से इसने अभी तक perform करके दिखाया है आगे मैंने क्या लिखाया देखिए इसमें और देखिए इसके बाद मैंने इन से क्या कहा कि अगर आपका जो perspective था जो सोच थी सिर्फ और सिर्फ ट्रेडिंग की थी तो आपको stop loss रखना चाहिए था जो एक trader के लिए बहुत ज़ादा mandatory condition होती है और हर एक वीडियो में मैं clearly mention करता हूँ जिसमें मैं trading का call देता हूँ कि आपको इसके अंदर अगर trading करनी है तो ये levels होने चाहिए यह stop loss होना चाहिए और ये target होना चाहिए और traders को ये rule बिलकुल बिना किसी hitcher के बिना किसी hesitation के अपनाना चाहिए कि जब भी trading ले रहे हैं चाहे cash market में चाहे F&O में आपको अपना stop loss लगा के चलना है चाहे आपने long की positions बनाई हो चाहे आपने short की positions बनाई हो ये basically मैंने इनको reply किया है देखे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि उस video के अंदर मैंने suggestion दिया था कि आपको इस stock को लंबे समय के लिए hold करना चाहिए अपने portfolio में ना ही trading के लिए करना चाहिए ये मैंने clearly वहाँ बोल रखा है आप वो video जाकर check कर सकते हैं उसके बाद ही के chart पर समझाता हूँ कि उस वक्त जब मैं video बना रहा था last video एक से डेड़ महीना पहले उस वक्त क्या उसकी position थी और आज उसकी क्या position है देखे ये है इरकॉन international limited का intraday chart और मैं आपको बता देता हूँ अभी जो इसकी closing है वो 77 रुपीज 95 पैसे पर है यानि के लगबख 78 रुपीज के आसपस इसने closing दी है last reading session में Friday को और जो मैंने video बनाई थी उसका मैं clearly आपको बता देता हूँ वो video बनाई थी मैंने 18 September को जब ये dozy candle की formation इस stock के अंदर हुई थी ये आप देखे clearly यहाँ पर आप dozy candle देखेंगे और इस stock ने देखे यहाँ से गिरावट दिखानी शुरू करी थी mid of August के बाद में ये नीचे तक आया किन levels तक मैं आपको बता देता हूँ 10 September तक ये नीचे आया इसके जो levels थे देखे वो थे लगबग 80 रुपे के और उसके बाद इसने फिर एक sharp उपर की तरफ rise दिखाया और फिर वहाँ से गिरावट शुरू करी तो मैंने जो वीडियो बनाई थी देखे इस dozy candle पर बनाई थी और इस dozy candle से ठीक एक दिन पहले यहाँ पर news आई थी कि इस company को एक बड़ा काम मिला है railway की electrification का जिसको market ने discount किया है इसकी वज़े से यहाँ पर इतनी बड़ी तेजी देखी गई है इन दो दिनों के अंदर साथ ही मैंने ये भी बताया था कि देखे जब भी dozy formation होती है किसी भी trend में वो एक indecisive candle होती है और वहाँ से आप ये चीज़ मान सकते हैं ये चीज़ अनुमान लगाया जा सकता है कि जो उससे पहले का trend था वो reverse होने जा रहा है यानि कि देखे अगर वो एक uptrend में आई है further इसने गिरावट दिखाई है ये चीज़े मैंने वहाँ बोल रखी थी लेकिन 18 September के बाद आज मैंने वीडियो बनाई है इरकॉन पर इस बीच में मैंने कोई भी वीडियो इरकॉन इंटरनाशनल पर नहीं बनाई खेर anyways अब मैं आपको आगे लेके चलता हूँ आज की condition इसकी ये है और आज देखें OFS की खबर आई है OFS से होता क्या है कि OFS की खबर जब भी आती है किसी stock में उसके बाद में वो stock के अंदर price गिर जाते हैं क्योंकि OFS में जो भी price होते है floor price होता है उसके उपर discount दिया जाता है यानि कि देखें market का जो price है market price से discount के उपर OFS लाया जाता है generally मैं आपको बता रहा हूँ उसी की वज़े से देखें share के अंदर negativity आ जाती है OFS खुलने वाले दिन से लेके और बाद तक उसके अंदर गिरावट ही देखने को मिलती है जैसे HCL में हमने देखा जैसे हमने BDL में देखा भारत dynamics limited में ये सरकारी companies में हमने देखा है जो अभी पिछले September मन्त में यहाँ पर सरकार लेकिया ही थी वैसी expectation मैंने याँ बताई थी को की ऐसा हो सकता है लेकिन Irkon International एक बहुत अच्छी कमपनी है सरकारी कमपनी होने के बावाजूद एक ऐसी कमपनी है जिसका सबसे ज़ादा dividend paying ratio रहा है बहुत अच्छा dividend देती है भारी भरकम dividend ये देती है अगर आप पूरे calendar year का dividend भी देखेंगे इसका उसके बाद देखे कमपनी ने जो progress करी है वो भी बहुत शानदार है और आने वाले टाइम में जिस हिसाब से railways के अंदर काम काज हो रहा है वो भी इसके लिए बहुत positive impact डालतावा नजर आएगा short term के लिए ये नीचे जरूर आ सकता है लेकिन long term में ये stock काफी अच्छे returns आपको दे सकता है ये बात मैंने तब भी कई थी और ये बात मैं अभी भी बोलता हूँ तो हमें एक चीज के उपर गांट बान देनी चाहिए कि अगर हम trading कर रहे हैं तो trading का बिल्कुल mindset अलग होता है और अगर हम investing कर रहे हैं तो investing का mindset अलग होता है अगर आप investment के इसाब से इन levels के उपर अपने portfolio में इस stock को जगा देते हैं तो वो आपको आगे चलके काफी अच्छे returns दे सकता है यानि के आने वाले time में लंबे time की मैंने बात करी थी कम से कम एक से डेर साल का perspective मैंने लिया था आज अभी केवल डेर महीना हुआ है और अभी बहुत जादा uncertainty market में अभी भी है हम लोग पूरी तरीके से COVID impact से बाहर नहीं निकले हैं तो investment का मतलब होता है आपको लंबे time के लिए ठीके रहना है stock में और उसके बाद return expect करने है ना कि short term के अंदर और short term के लिए अगर आप कोई भी trade ले रहे हैं और without stop loss ले रहे हैं तो वो बिल्कुल इस तरीके से होगा कि आपको तैरना नहीं आता लेकिन आप फिर भी swimming pool में कूद पड़े हैं जो कि बहुत गहरा है तो वहाँ पर आप खुद समझ सकते हैं अब इस example से कि अगर आपको swimming नहीं आती फिर भी आप गहरे swimming pool में कूद गए तो क्या खतरा आपको हो सकता है same condition stock market में है अगर देखिए trading अगर नहीं आती तो हमें trading को सीखना पड़ता है और trading के सीखते वक्त हमें ये चीज जरूर समझाई जाती है कि technical indicators plus experience plus past जो history रही है उसको ध्यान में लेते हुए हमें कोई trade positions बनानी होती है और साथी stop loss हर condition में लगाना होता है इसलिए ज़्यादा तर traders fail हो जाते हैं loss में रहते हैं और केवल धाई से 3% ही traders होते हैं जो मुनाफ़ा कमाके ले जाते हैं तो मेरे ख्याल से ये video self-explanatory है अगर आपने इसको पूरा end तक जरूर सुना है तो मेरे साब से अब आप थोड़ा सा इससे जरूर सीख लेंगे कि हमें हमेशा stop loss के साथ ही trading करनी चाहिए तो ये मेरे ख्याल से यूवी जी आपको जवाब बिल्कुल मिल गया होगा अगर आप long term के लिए इस stock में बने हैं तो आप बिल्कुल इसके अंदर hold करके रखे अपनी positions को और अगर आपने short term के लिया था तो अब market की conditions को देखते वे अपने according विल्कुल इसके अंदर निन्ने ले और अगर फिर भी कोई confusion रहे तो अपने financial advisor की राय जरूर ले तभी कोई positions बनाए किसी stock में या फिर exit करें तो मिलूँगा आपसे एक नए वीडियो में नए stock के साथ तब तक लिए नमस्कार थेंक्यू जैहिंद